हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल tech FC में। दोस्तों, bicycle इसका इन्वेंशन भले 1817 जर्मनी में हो चुका था, लेकिन इसका क्रेज आज भी उतना ही है जितना कि पहले हुआ करता था, क्योंकि आज भी हमारा देश दुनिया के top 5 देशों में काउंट किया जाता है जहां सबसे ज़्यादा bicycle मैन्युफैक्चर की जाती है। Bicycle एक ऐसा व्हीकल है जिसे बचपन में हर किसी बच्चे ने यूज़ किया, लेकिन आज भी कई पर्सन ऐसे हैं जो कि इसे अपने शौक के लिए यूज़ करते हैं और उन्हीं शौकीन लोगों के लिए आज की इस अमेजिंग सी वीडियो में कुछ खास और शानदार bicycle, उनसे रिलेटेड gadgets भी मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट होगा carbon S U V E bike से। आपकी तरह मैंने भी जब इसे फर्स्ट टाइम देखा था तो इसके लुक्स और साइज को देखकर मुझे भी यही लगा था कि ये तो एक फ्यूल से चलने वाली बाइक होगी, क्योंकि इस तरह की हैवी bicycle रेयर केसेस में ही देखने को मिलती है। खैर बात करें इस bicycle की तो इसके बड़े बड़े और फ्लैट टायर्स होने की वजह से इससे किसी भी सरफेस पर बड़ी ही इजीली इसे चलाया जा सकता है। इसे किसी बर्फीले सरफेस पर भी चलाया जा सकता है। ये bicycle इटालियन कंपनी मोटो पैरिला नाम की कोई कंपनी ने डिजाइन की है, जो कि सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड एडिशन बाइक ही है और ये प्री ऑर्डर पर मैन्युफैक्चर की जाती है। इसके अलावा 4000 वाट्स की ब्रशलेस मोटर इसके साथ आती है, जिसकी हेल्प से इससे अच्छे खासी रेतीले सरफेस पर चला जा सकता है या फिर किसी तरह के पथरीले रास्तों पर भी इससे चला जा सकता है। वहीं बात करें इसकी बैटरी की तो इसमें 48 वोल्ट की 13 6 A H lithium ion battery लगी हुई है। इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है वो 32 किलोमीटर पर आवर की है। सो देखा जाए तो इस bicycle की स्पेसिफिकेशन हर मॉडल के अकॉर्डिंग चेंज हो जाते हैं। खैर आपको ये bicycle कैसी लगी कमेंट में आके जरूर बताइएगा। Number 11 Behemoth electric board. Basically ये एक तरह का इलेक्ट्रिक स्केट बोर्ड है और इसके व्हील्स नॉर्मल बोर्ड से कुछ ज्यादा ही बड़े हैं, इसलिए ये किसी भी तरह के सरफेस पर इजीली चल लेते हैं। किसी उबड़ खाबड़ रास्ते पर भी कहीं भी इसकी राइडिंग का मजा आप ले सकते हैं। जैसा कि ये इलेक्ट्रिक बोर्ड है इसलिए इसमें 12 एच लिथियम बैटरी लगी है, जो कि फुल चार्ज होने में सिर्फ 3 घंटे का ही समय लेती है, जबकि इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है वो करीब करीब 40 किलोमीटर पर आवर की है, जिससे कि 30 डिग्री के एंगल तक की हिल को पार किया जा सकता है। इसके लिए इसमें 600 वॉट की ब्रशलेस मोटर लगाई गई है, जबकि इसके 35 किलोमीटर तक की रेंज में इसके साथ घुमा जा सकता है। और बड़े व्हील होने का एक फायदा ये भी है, इससे बड़े बड़े ऑब्स्टिकल आसानी से पार किए जा सकते हैं और ऑब्स्टिकल्स के लिए सेल्फ लीविंग सस्पेंशन भी दे रखा है। इसके अलावा ये वाटर रेजिस्टेंस भी है और इसकी रीजनरेटिव ब्रेकिंग technology की वजह से इससे आसानी से ब्रेक भी लगाए जा सकते हैं। खैर बात करें इसकी प्राइस की तो करीब उनहत्तर हजार तीन सौ इक्यानवे रुपये में आप इसे परचेस कर पाएंगे। सो हमारे नॉर्मल बोर्ड से तो ये काफी हद तक एडवांस है और इस तरह की बोर्ड खरीदने का तो सच में मन करता है। नंबर 10 एवरेक्स ई। ये एक तरह की सेल्फ क्लीनिंग bicycle है, जिसे कि ऑन रोड या ऑफ रोड दोनों के लिए डिजाइन किया गया है। ये बाकी सभी बाइक से डिफरेंस इसलिए भी है क्योंकि जनरली मैंने जितनी भी इलेक्ट्रिक बाइक देखी है उन्हें फुली चार्ज करने में मिनिमम 3 से 4 घंटे तो लग ही जाते हैं। बट इसकी I P sixty seven से सर्टिफाइड 48 वोल्ट की वाटरप्रूफ रिमूवेबल बैटरी को सिर्फ और सिर्फ 90 मिनट्स में ही फुल्ली चार्ज किया जा सकता है। रही बात इसकी रेंज की तो वो 65 माइल्स की है, जो कि किलोमीटर में देखें तो लगभग लगभग 104 किलोमीटर, यानी कि इसका जो एवरेज है वो हमारे यहाँ चलने वाली बजाज प्लेटिना से भी ज्यादा है। 749 डॉलर यानी कि करीब करीब आप इसे चौवन हजार चार इकसठ रुपए में खरीद पाएंगे। इस बाइक में 500 वाट की पावरफुल मोटर फिक्स हो गई है, लेकिन इसकी जो टॉप स्पीड है वो जरूर कम है, क्योंकि इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है वो सिर्फ 45 किलोमीटर पर आवर की है। Number nine, square wheeled tricycle. हम सभी छोटे से लेकर बड़े हो गए, लेकिन हमने अभी जितनी भी Bicycle देखी उन सभी के व्हील सर्कल ही हैं, लेकिन इस वर्ल्ड में सब कुछ पॉसिबल है। सो मिलिए स्क्वायरिश व्हील वाली ट्राईसाइकिल से, जो कि किसी भी फ्लैट सरफेस पर तो बिल्कुल भी नहीं चलने वाली। तो फिर इसे बनाया क्यों गया? तो इसे बनाया गया है इस तरह की जिगजैग सरफेस एरियाज पर चलने के लिए, जहां पर हमारी नॉर्मल Bicycle का चलना पॉसिबल नहीं, वहां ये इजीली बिना किसी परेशानी की चल लेती। सो इसे परचेस करने से कोई ज़्यादा फायदा नहीं है। ये तो मैंने सिर्फ इसलिए इंक्लूड की थी कि आपको ये भी पता चले कि इस वर्ल्ड में कितनी वियर्ड चीज़ें बनाई जा चुकी हैं। Number eight, bicycle post pump. कहीं भी घूमते फिरते कब हमारी Bicycle में एयर कम हो जाए इसका कोई भरोसा नहीं, इसलिए इन्वेंट किया गया है ये पोस्ट पंप, जो कि सीट के साथ इनबिल्ट होता है। जस्ट अपनी सीट के पाइप में इसके वायर को बाहर करना है और उसे अपने व्हील्स के साथ कनेक्ट कर लेना है और बस मैनुअली हवा डाल लेनी है और इसके बाद इसे अगेन पैक करके अपनी सीट बना लेना है। सिंपल है ना? तो देखा जाए तो ये किसी भी टाइप की इमरजेंसी सिचुएशन के लिए एक बेस्ट गैजेट हो सकता है। नंबर सेवन, मोक्स बाइक। ये अभी तक की देखी गई सभी बाइसिकल्स के टोटली डिफरेंट बाइक है, क्योंकि पहले तो ये दिखने में काफ़ी ज़्यादा गुड लुकिंग है एंड सेकंड थिंग कि इसका जो शेप है वो हमारी नॉर्मल Bicycle से डिफरेंट और काफ़ी हद तक यूनिक है, क्योंकि इसे एज अ Bicycle तो आप यूज़ कर ही सकते हैं, बल्कि इसके साथ इसी व्हीकल से आप स्कूटर राइडिंग का मज़ा भी उठा सकते हैं। इसकी full body frame heat treated aluminium से बनी हुई है, इसलिए ये काफ़ी हद तक लाइट वेट है और स्मूथ Bicycle राइडिंग के लिए इसमें सेवन टाइप के गियर सिस्टम दे रखे हैं। इसी के साथ इसमें आगे और पीछे हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम भी दे रखे हैं। इसके 12 इंचेस के फैट टायर्स इसे किसी भी ऑब्स्टिकल को पार करने में मदद करते हैं। सो देखा जाए तो इस सिंगल व्हीकल को चलाने में अच्छी खासी एक्सरसाइज भी हो जाएगी और तो और इससे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट स्टंट्स भी परफॉर्म किए जा सकते हैं। बट प्रॉब्लम ये है कि इलेक्ट्रिक नहीं है, इसलिए इसे आप एक लिमिट तक और अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग ही यूज़ कर पाएंगे। फिलहाल बात करें इसकी प्राइस की तो इसे फाइव डबल नाइन डॉलर यानी कि करीब करीब forty three thousand five one nine rupees में आप इसे परचेस कर पाएंगे। सो अगर ये बाइक इलेक्ट्रिकल होती तब तो इसका जो इतना हाई रेट है वो समझ में आता, लेकिन ना तो इसमें कोई मोटर है और ना कोई बैटरी, फिर इतने ज़्यादा पैसे किस बात के। अगर आपको पता चले तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जो भी हो, Bicycle अमेजिंग है। नंबर सिक्स, नैरो बेल। बाइक में तो हमें बजाने के लिए हॉर्न मिल जाता है, लेकिन Bicycle में हमें कोई इनबिल्ट हॉर्न देखने को नहीं मिलता। सो अगर आप भी अपनी Bicycle के लिए एक अच्छा सा हॉर्न या फिर बेल ढूंढ रहे हैं तो आपको इस शानदार सी बेल को जरूर देखना चाहिए। ये बड़ी इजीली हैंडल से मैग्नेटिकली कनेक्ट हो जाती है और इसे हर बार प्रेस करने पर डिफरेंट डिफरेंट साउंड निकलता है, जिससे एक ही बेल में हमें कई सारे अलग अलग तरह के बेल के मजे मिल जाते हैं। और छोटी सी बेल है इसलिए काम हो जाने के बाद इसे आप अपनी पॉकेट में भी रख सकते हैं। नंबर फाइव, क्रो बाइक। चाहे अपने दोस्तों के साथ कोई फ्रेंडली बाइक राइडिंग हो या फिर कोई daily commuter हो, ये बाइक हर एक इवेंट के लिए परफेक्ट है। ये बाइक एल्यूमिनियम फ्रेम से बनाई गई है, इसलिए इसका जो वेट है वो सिर्फ और सिर्फ 10 किलोग्राम तक का है। जबकि जहां तक मैंने अपनी रिसर्च में देखा है कि नॉर्मल Bicycle का जो एवरेज वेट होता है वो 12 से 13 किलो का होता है। सो ये नॉर्मल Bicycle के कंपैरिजन में लाइट वेट तो है। इसी के साथ ये रफ एंड टफ बाइक भी है, क्योंकि इसकी जो फ्रेम है वो वन Lakh टाइम से भी ज़्यादा अलग अलग स्ट्रेस रिपीटेशन टेस्ट पास कर चुकी है, जबकि इसकी जो मैक्सिमम राइडिंग रेंज है वो करीब करीब 80 किलोमीटर के आसपास है और एक तो नहीं बल्कि चार अलग अलग वेरिएंट में ये आती है। इसमें राइडिंग के लिए तीन अलग अलग पैडल असिस्ट मोड दिए गए हैं, जो कि अपनी नीड के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाती है। साथ ही इसके हर एक अलग वेरिएंट को डिफरेंट नीड को फुलफिल करने के लिए डिजाइन और कस्टमाइज किया गया है। और बाकी सब तो ठीक है, बट पर्सनली इसका जो लुक है मुझे काफी हद तक पसंद आया। नंबर फोर, एस सेवर। दोस्तों ये नाम सुनने में बड़ा वियर्ड लगे बट काफी हद तक सुटेबल नाम है, क्योंकि देखा जाए तो मोस्टली बारिश के सीजन में या फिर कहें वेट सरफेस की वजह से bicycle व्हील्स में जो हमारे क्लॉथ्स गंदे हो जाया करते हैं, इस गैजेट की हेल्प से अब वो नहीं हो, क्योंकि इसे जस्ट फोल्ड करके अपनी bicycle की सीट के साथ इंस्टॉल कर देना और इससे ना तो bicycle हैवी होगी ना ही कपड़े गंदे होंगे, और काम हो जाने के बाद इसे वहीं सीट पर अटैच करके इजीली रखा जा सकता है। बट इसका जो मिनिमम प्राइस है वो देखा जाए टेन यूरोज यानी कि नाइन हंड्रेड रुपीज़ है। इससे सस्ते तो हमारे इंडिया में मडगाड़ी आ जाते हैं। Number three, alpha three action camera. Basically एक तरह का छोटा एक्शन कैमरा है जो कि आपके किसी भी एडवेंचरस की वीडियोस को शूट करने का एक पूरा तरीका ही चेंज कर देगा। इसकी कैमरा क्वालिटी इतनी शानदार है कि इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसमें जो सेंसर लगे हुए हैं वो सोनी के I M X five double seven image sensor है। सो इससे एच डी आर मोड में वीडियोस रिकॉर्ड की जा सकती है, जिसमें कि फोर के वीडियोस को इजीली सिक्सटी एफ पी एस तक की सेटिंग में शूट किया जा सकता है। इसके अलावा जो स्क्रीन है वो वन एट्टी डिग्री तक फ्लिप हो जाती है। अराउंड 11,542 रुपीज में आने वाले इस कैमरे में इमेज स्टेबलाइजेशन की फैसिलिटी भी आपको देखने को मिलती है, जो कि DJI के ऑस्मो और GoPro के कैमरेज में भी देखने को नहीं मिलती। इसलिए वर्स्ट से वर्स्ट कंडीशन आने पर भी इसकी इमेज या वीडियो क्वालिटी में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। CO2 inflation. दोस्तों ये सारी बातें तो हों bicycle और उससे रिलेटेड gadgets की, बट bicycle के टायर्स में से बार-बार एयर निकलना ये हमेशा से सभी की एक प्रॉब्लम रही है, स्पेशली तब जब हम किसी वीरान जगह पर अपने घर से काफी दूर होते हैं। सो ऐसी सिचुएशन में काम आएंगे ये छोटे-छोटे CO2 gas inflators, जो कि दूसरे gadgets के कंपैरिजन में काफी ज्यादा छोटे हैं बट उनसे काफी ज्यादा पावरफुल हैं। इसमें हर एक अलग bicycle के लिए 16 ग्राम, 20 ग्राम, 29 ग्राम जैसे अलग-अलग टाइप के इन्फ्लेटर्स को किसी भी सिचुएशन में जस्ट अपने bicycle के वॉल्स पर रखा और इसके ट्रिगर को पुश कर दिया। बस विद इन अ सेकेंड्स आपकी व्हील्स में ऑटोमेटिकली एयर फिल हो जाएगी और फिर से आप अपने डेस्टिनेशन या फिर कभी खत्म ना होने वाले एडवेंचर के लिए निकल पड़ते हैं। हॉर्नेट क्लब। वैसे तो हम सभी के घर में bicycle होंगी ही और अपने बचपन में हर किसी ने अपनी bicycle से अलग-अलग स्टंट जरूर किए होंगे और नहीं किए तो इसकी कोशिश तो जरूर की होगी। बट जब बात आती है उन्हें रखने की या फिर पार्क करने की तो उस समय काफी ज्यादा स्पेस देनी पड़ती है, जिससे कि स्पेस के साथ-साथ मिसमैनेजमेंट भी बहुत सारा हो जाता है। बट अगर आप करीब सत्रह सौ बहत्तर रुपए का ये छोटा सा गैजेट परचेस करते हैं तो आप अपने घर की स्पेस को बहुत ही शानदार तरीके से मैनेज कर पाएंगे। यह दुनिया का सबसे छोटा बाइक रेक है जो कि अलग अलग तरह के पांच साइजेस में अवेलेबल है, जिसमें Bicycle गिरने के भी कोई चांसेस नहीं है। इसे जस्ट अपने घर या फिर अपने गैरेज के किसी भी वॉल पर इंस्टॉल कर लेना है और बस कुछ ही मिनटों में आप अपनी Bicycle को वर्टिकली पार्क कर देंगे। क्वाड लॉक, दोस्तों अक्सर कहते हैं कि मल्टीटास्किंग इज अ मिथ, क्योंकि एक टाइम पर सिर्फ और सिर्फ एक ही काम किया जा सकता है और इसीलिए बनाया गया है ये क्वाड लॉक। ये छोटा सा गैजेट सबसे ज्यादा छोटा, लाइट वेट और most secure bike mount holder है, जिसमें कि कुछ ही सेकंड के अंदर इसमें स्मार्टफोन को अटैच और डिटैच किया जा सकता है। इसकी ग्रिप इतनी शानदार है कि इसे एक बार अटैच करने के बाद आपकी बाइक से किसी भी तरह के स्टंट परफॉर्म कर लें, आपका स्मार्टफोन जरा सा भी मिसप्लेस नहीं होगा। सो स्मार्टफोन माउंट करने के लिए इसमें तीन तरह के सिस्टम दिए गए हैं, जो कि हैंडल बार और आउट ऑफ हैंडल बार पर इंस्टॉल किए जा सकते हैं। इसमें आपको एक्शन कैमरे के लिए अडाप्टर का ऑप्शन भी मिल जाता है। सो देखा जाए तो इसमें आप अपनी फिटनेस ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। इसका कवर भी इतना स्ट्रांग है कि गलती से फोन गिर जाने के बाद भी ये आपके फोन को सिक्योर रखता है। वहीं बात करें आज के शाउट आउट कमेंट की, तो आज का शाउट आउट है वो इस पूरी वीडियो में लगने वाला सबसे स्ट्रेंज गैजेट का नाम। खैर मुझे तो ट्राई साइकिल ही लगी, आपका क्या जवाब है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ताकि आगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम भी मैं मेंशन कर पाऊँ। सब वक्त है आपसे विदा लेने का, लेकिन इस चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ताकि आगे आने वाली कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो।